इस टाइम पे स्टार्टअप इकोसिस्टम का सबसे टफेस्ट पीरियड चल रहा है। कई लोग इसको स्टार्टअप विंटर भी कह रहे हैं। अक्सर हम सोचते हैं किसी भी स्टार्टअप के दो ही रास्ते होते हैं, आइदर वो सक्सेसफुल होगा या फिर फेल होगा, पर एक तीसरा रास्ता भी है, वो है zombie startups. जैसे नाम से समझ में आ रहा है, ज़ॉम्बी स्टार्टअप वो स्टार्टअप होती है जो ना जी रही है ना मर रही है, बस वो सर्वाइव कर रही है। मतलब वो अपने सिर्फ खर्चे पूरे कर पा रही है, एम्प्लॉयज की सैलरी दे पा रही है, रेंट दे पा रही है और जो भी खर्चे हैं वो दे पा रही है। जब भी रिसेशन के बाद में फंडिंग बूम दिखाई देता है, वहां पर हमको बहुत सारी zombie startups बनती हुई दिखाई देती है। और आपके दिमाग में आ रहा होगा ये चीज कोई कॉमन थोड़ी ना है। अगर हम एक डेवलप इकोनॉमी की बात करके चले ना, तो वहां पर थर्टी से फोर्टी परसेंट जो कंपनीज होती है वो ज़ॉम्बी होती है। ये वो कंपनीज है जो सिर्फ अपने इंटरेस्ट को ही पे कर पा रही है। मतलब मान के चलते हैं एक कंपनी को चलाने के लिए एक लाख रुपए महीने के खर्चे हैं, रेंट, एम्प्लॉय की सैलरी वगैरह वगैरह, और मान के चलते हैं उन्होंने एक करोड़ रुपए का लोन ले रखा है, उस लोन की एक लाख रुपए की ईएमआई बनती है। पर वो बैंक से बात करते हैं, वो कहते हैं हम प्रिंसिपल अमाउंट नहीं पे करेंगे, हम सिर्फ इंटरेस्ट पे करेंगे, और वो इंटरेस्ट निकल के आता है चालीस हजार रुपए। तो वो जो कंपनी है वो सिर्फ एक लाख चालीस हजार रुपए ही कमा रही है और कुछ नहीं कर रही है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या निकल के आ रही है, अगर डाउन टर्न आता है, डाउन टर्न मतलब अभी वो एक लाख चालीस हजार कमा रही है, अगर वो एक लाख कमाती है तो क्या होगा, कंपनी बंद हो जाएगी। और यहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, इन्फ्लेशन आता है, चीजें महंगी होती है, खर्चे बढ़ते हैं, पर कंपनी का रेवेन्यू तो उतना ही रहता है। तो इसके चक्कर में क्या होता है, कंपनी लॉस एक्सपीरियंस करती है, कंपनी फिर लोन लेती है, लोन को रीपे करने के लिए उनके पास में पैसे नहीं होते हैं, सफिशिएंट इंटरेस्ट कमाने के लिए वो फिर मेहनत करती है, और बस वो धीरे धीरे करके रेंग रेंग के आगे बढ़ रही होती है। कहा जाता है zombie startups का सबसे बड़ा रीजन है वेंचर कैपिटलिस्ट। वेंचर कैपिटलिस्ट बहुत ही अर्ली स्टेज के अंदर स्टार्टअप के अंदर एक अच्छा अमाउंट इन्वेस्ट कर देते हैं, जिस टाइम पे उन्होंने प्रोडक्ट मार्केट फिट भी अचीव नहीं किया होता। मतलब उनको पता ही नहीं होता उनका प्रोडक्ट चलेगा या फिर नहीं चलेगा। फाउंडर के पास में इनिशियल स्टेज में बहुत ज्यादा पैसा आने के चक्कर में कई फाउंडर्स लेजी हो जाते हैं और उनको दिखाई देता है कि हमारा रनवे इतना बड़ा हो गया है। एग्जाम्पल के लिए एक स्टार्टअप है एक्स नाम से, उसने रिसेंटली पांच करोड़ रुपए रेस करे और जो उनके मंथली खर्चे हैं वो दस लाख रुपए के हैं। अब दस लाख रुपए के ऊपर मान के चलते हैं उनको एक लाख रुपए महीने का लॉस होता है। अब अगर कंपनी ग्रो नहीं करती, सबके सब आते हैं, गेम खेलते हैं और चले जाते हैं, जैसी जिंदगी चल रही है वैसी चलती रहती है, तो समझो उनका रनवे कितना बड़ा हो गया। पांच करोड़ का मतलब पांच सौ महीने, उनके पास पांच सौ महीने के पैसे पड़े हैं अगर वो कुछ ना करे तो। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम निकल के आई है। दूसरा इसका बड़ा रीजन कहा जाता है फाउंडर्स की इच्छा नहीं होती है काम करने,
आज मूड नहीं कर रहा, इसे कल देखते हैं इस काम को।
पर कहीं ना कहीं देखा जाए ये जो प्रॉब्लम निकल के आ रही है ये अर्ली स्टेज के ऊपर गलत टाइम पे फंडिंग लेने की है। फंडिंग लेना गलत नहीं है, पर अगर आपका business मॉडल फ्लॉड है, अगर आपको पता नहीं है आपका मार्केट साइज कितना है, अगर फाउंडर्स के अंदर इंटरेस्ट नहीं है काम करने का तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम निकल के आ सकती है। मैंने अपनी startup bubble वाली सीरीज के अंदर एक्सप्लेन किया था कि आज के टाइम पे जो startups है वो एक फंडिंग राउंड से दूसरे फंडिंग राउंड पे जाने की कोशिश करते हैं। वो ये नहीं सोचते कि हम क्या प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं, कैसे कस्टमर के एक्सपीरियंस को और बेहतर कर सकते हैं। ज़्यादातर केसेस में मैंने क्या देखा है, जो zombie startups है ना, उनके फाउंडर्स को पता ही नहीं है कि वो ज़ॉम्बी बन चुके हैं।
तुम इन्फेक्टेड हो।
उनको ये नहीं समझ में आ रहा कि उनकी ग्रोथ नहीं हो रही है। वो एक लेवल पे आके सेटिस्फाइड हो चुके हैं, ठीक है जिंदगी चल रही है, खर्चे चल रहे हैं, हम जिंदगी जी लेंगे। और यहाँ पे प्रॉब्लम पता क्या है, कंपनी का स्टेक होल्डर खाली फाउंडर नहीं है, उसके एम्प्लॉयज भी है, उसके कस्टमर्स भी है, उसके इन्वेस्टर्स भी है। बहुत सारे फाउंडर्स इनके बारे में सोचते ही नहीं है। अगर एक ज़ॉम्बी startup बनता है तो इन्वेस्टर का पैसा ब्लॉक हो जाता है उस startup के अंदर, जहां पर इन्वेस्टर एक राइट startup के अंदर इन्वेस्ट कर सकते थे, इकोसिस्टम को इंप्रूव कर सकते थे, पर उन्होंने ज़ॉम्बी startup के अंदर इन्वेस्ट कर दिया क्योंकि उनको बहुत ही अच्छा business प्लान दिखाया गया, उनको बहुत अच्छी एक्सेल शीट दिखाई दी, उनको प्रोजेक्शन दिखाई दी, उनको जो फाउंडर्स दिखाई दिए वो बहुत पढ़े लिखे कॉलेज से आ रहे थे, तो उनको लगा हाँ भाई इन्वेस्ट कर देते हैं, पर उन्होंने एक्चुअल business मॉडल स्टडी ही नहीं किया। इसका एक बड़ा रीजन और होता है कि startup के जो फाउंडर होते हैं वो पिवट करना पसंद नहीं करते। अब पिवट क्या होता है, मान के चलते हैं मेरे पास में एक आइडिया है, अब उसके लिए मुझे फंडिंग चाहिए, तो मैं किसी वीसी के पास जाता हूँ और फंडिंग ले लेता हूँ। वीसी को मुझ पर ट्रस्ट है कि भाई ये बंदा बढ़िया है, फ्यूचर के अंदर मुझे ये अच्छी रिटर्न लाके दे सकता है। उसके बाद जब मेरे पास पैसा आता है, उस पैसे को मैं अपने business के अंदर इन्वेस्ट करता हूँ, स्केल करता हूँ, और स्केल करते वक्त मुझे पता लगता है जो मैं प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा हूँ वो शायद इस तरीके से नहीं हो सकती, इसके लिए शायद मुझे कुछ और करना चाहिए। फिर मैं चेक करके देखता हूँ ऐसे नहीं हो सकती, कुछ और करके देखते हैं। सबसे बड़ा एग्जाम्पल है जो मेरे दिमाग में आता है मीशो। मीशो अगर आप देखोगे कितना पिवट किया है। स्टार्टिंग के अंदर उनका मेजर फोकस था कि आप रीसेलर बन जाओ। मेरी मम्मी अपनी दुकान खोल के बैठी है मीशो के ऊपर, मेरी मासी दुकान खोल के बैठी है, वो स्क्रीनशॉट्स डाल रही है इंस्टाग्राम के ऊपर, ये कुर्ती ले लो वो कुर्ती ले लो। उसके बाद उन्होंने पिवट किया, उनको समझ में आया कि भाई यहाँ से रेवेन्यू नहीं बन सकता। उन्होंने कहा कि हम जीरो कमीशन पे दुकानदार को लेके आएंगे, हम एड से पैसा कमाएंगे। थर्ड लेवल के ऊपर अगर आज की बात करके चले तो उनको समझ में आ गया वो टीयर वन सिटीज के अंदर उस लेवल पे पेनिट्रेट नहीं कर सकते क्योंकि अमेजॉन फ्लिपकार्ट ने मार्केट बहुत ज़बरदस्त बना ली है। वो टीयर टू टीयर थ्री सिटीज के अंदर जा रहे हैं। अगर हम गांव की बात करके चले तो वहां पर मीशो बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। यही रीज़न है, अगर आप उनके पूरे प्रोडक्ट को देखोगे ना तो आपको सस्ते प्रोडक्ट्स मिलते हैं, लो क्वालिटी मिलते हैं, और आपको सस्ते प्रोडक्ट मिलते हैं मीशो के अंदर। तो यहाँ पे आपको क्लैरिटी दिख रही होगी कितनी ज़्यादा क्लैरिटी है उन कंपनी के पास में। पिवट करना गलत नहीं होता, इन्वेस्टर से पैसे लेना गलत नहीं होता है, और खाली बैठ जाना, काम ना करना वो गलत होता है। एक और एग्जांपल लेता हूं लोको का। लोको एक गेमिंग ऐप निकल के आई थी जहां पर लाइव स्ट्रीम के अंदर केबीसी टाइप्स खिलाते थे और आपको विनिंग प्राइज मिला करता था। उन्होंने बहुत सारे यूट्यूबर से स्पॉन्सरशिप भी कराई थी।
आज लोको एक गेमिंग प्लेटफॉर्म हो गया। मैंने लोको के फाउंडर के साथ में फाउंडर अनफिल्टर्ड भी किया था, तो मुझे समझ में आया किस लेवल पे उन्होंने पिवट किया है, कितनी क्लैरिटी होती है पिवट करने के लिए। अब यहाँ पे सवाल निकल के आता है, क्या खाली फंडेड स्टार्टअप ही इसी ट्रैप में फंस सकती है? नॉर्मल स्टार्टअप्स या नॉर्मल business जो कि सेल्फ फंडेड है वो नहीं हो सकते? ऐसा नहीं है। देखो, सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या हो गई है आज के टाइम पे, आपको इंटरेस्ट पे लोन मिल जाता है, तो लोग क्या करते हैं, business लोन ले लेते हैं और उसका खाली इंटरेस्ट पे करते रहते हैं। अगर हम India की बात करके चले तो India में इंटरेस्ट रेट हाई है, बाकी कंट्रीज के कंपैरिजन में देखा जाए तो वहां पे तो इंटरेस्ट रेट कुछ भी नहीं है। तो बहुत सारी कंपनीज इंटरनेशनल लोन लेती है और अगर इंटरनेशनल कंपनी है तो वहीं पर लोन लेती है, इंटरेस्ट तो हम देते ही रहेंगे और ज़ॉम्बी पड़े रहते हैं। उनके पास में एक टैग आ जाता है कि I am the founder of this company, I am the CEO and CTO of this company. तो अगर आप business कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि मैं ज़ॉम्बी स्टार्टअप ना बनूं, तो आपको किन चीज़ों का ध्यान देना चाहिए? सबसे पहली चीज, लीन रहने की कोशिश करो। लीन मेथोडोलॉजी क्या कहती है? मतलब आपको अपने खर्चे बहुत ज्यादा नहीं पालने हैं। मान के चलते हैं मैं एक यूट्यूबर हूं और मान के चलते हैं मैं मंथली दस लाख रुपए कमाता हूं। अब उस दस लाख को कमाने के लिए अगर मैं आठ लाख रुपए अपने फिक्स एक्सपेंसेस कर देता हूं, इंक्लूडिंग एम्प्लॉय सैलरी, रेंट वगैरह, तो ये बहुत रिस्की चीज़ है। वर्सेस अगर मैं फिक्स एक्सपेंसेस दो लाख रखता हूं और छह लाख अपने वेरिएबल एक्सपेंसेस रखता हूं, तो कल को अगर मेरा काम नीचे जाता है तो मैं फ्लेक्सिबल रहूंगा। एग्जाम्पल लेके चलते हैं, आज के टाइम पे बहुत सारे ऐसे यूट्यूब चैनल है जो कि एक जमाने में बहुत बड़ा हुआ करते थे, आज उस लेवल पे नहीं है। तो उन्होंने टीम बिल्ड कर ली थी, उन्होंने अपने खर्चे उस हिसाब से पाल रखे थे। अब जब यूट्यूब चैनल घटा तो उनका रेवेन्यू घटा, रेवेन्यू घटा तो उनके खर्चे तो कम नहीं हो सकते जो फिक्स है। तो क्या करना पड़ेगा उनको? लोगों को निकालना पड़ेगा। इससे बेटर तरीका क्या हो सकता है कि वो चीज़ों को आउटसोर्स कर दे। लीन मॉडल यही कहता है। लीन मॉडल कहता है कि अगर मुझे इन हाउस एक एडिटर की जरूरत है तो मैं एक एडिटर रखूंगा, अगर कल को मेरा काम बढ़ता है मैं दो तीन एडिटर रख सकता हूं जो कि पे पर वीडियो बेसिस के ऊपर होंगे। तो मैं यूट्यूब का एग्जांपल लेके चल रहा हूं। सिमिलरली आप अपने business के साथ भी इसको देख सकते हैं कि अगर आपकी कमाई बढ़ रही है, इसका जरूरी रीजन नहीं है कि आपको अपने खर्चे भी बढ़ाने हैं। आज के टाइम पे अगर हम स्टार्टअप दुनिया की बात करके चले तो वो कहते हैं भाई क्वार्टर के अंदर हमको hundred percent, two hundred percent से ग्रो करना है। क्यों? क्योंकि लॉस में वो ऑपरेट कर रहे हैं, फंडिंग पीछे से आ रही है, उनको कोई डर नहीं है भाई ग्रो करो ग्रो करो। ज्यादातर स्टार्टअप्स का ये गोल नहीं है कि हमको एलटीवी चेक करना है कि एक कस्टमर जिंदगी भर हमको कितना कमा के देगा, कैसे हम कस्टमर को ज्यादा अच्छा सर्व कर सकते हैं। स्टार्टअप फाउंडर के दिमाग में क्या है भाई रेवेन्यू बढ़ाना है, रेवेन्यू बढ़ाने के चक्कर में नेक्स्ट राउंड में फंडिंग ज्यादा मिलेगी। अगर एक अच्छी ग्रोथ रेट की बात करके चले तो twenty percent month on month is a very good growth rate. इससे ऊपर जाते हो ना तो मुझे ऐसा लगता है कि शायद कई बार आपको कॉम्प्रोमाइजेस करने पड़ते हैं अपनी प्रॉफिटेबिलिटी के साथ में। अगर आप business कर रहे हो और आप सालाना दस पंद्रह परसेंट से ग्रो नहीं कर रहे हो ना, तो आप भी मान के चलो आप ज़ॉम्बी की कैटेगरी में ही हो।
क्योंकि अगर इन्फ्लेशन मान के चले तो छह परसेंट का तो इन्फ्लेशन ही है। तो यही रीजन है कि मेरा मानना है कि zombie startups ज़्यादा बुरी है एक फेल्ड स्टार्टअप से। फेल्ड स्टार्टअप में फाउंडर ने हार मान ली है, जितने भी टैलेंट है उसको आपने छोड़ दिया है, अब वो अपनी लाइफ में ग्रो कर सकते हैं, वर्सेस आपने ज़ॉम्बी स्टार्टअप में सबको बांध रखा है, किसी को जाने नहीं दे रहे हो। अब मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूं? क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि zombie startups का कहीं ना कहीं बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा इंडियन स्टार्टअप इकोसिस्टम पे। सबसे पहली चीज तो रिसोर्सेज मिसएलोकेशन हो रहा है। रिसोर्सेज इंक्लूड पैसा, जो इन्वेस्टर पैसा लगा सकता था किसी अच्छी कंपनी में, वो एक ज़ॉम्बी स्टार्टअप में लगा दिया उसने। दूसरा, जो टैलेंट कंपनी में काम कर रहा है वो कहीं और बेटर काम करके कोई अच्छी कंपनी को और शायद नेक्स्ट लेवल ले जा सकता था। अगर इन्वेस्टर्स के पैसे नहीं बनेंगे तो इन्वेस्टर्स का इंटरेस्ट भी चला जाएगा और इन्वेस्टर का इंटरेस्ट जाने की वजह से वो शायद इकोसिस्टम पे री इन्वेस्ट नहीं करेंगे। जो आज हम देख रहे हैं इन्वेस्टर्स बहुत ज़्यादा कॉशियस हो गए हैं स्टार्टअप में इन्वेस्ट करने के, वो एक बहुत बड़ा रीज़न है कि बहुत सारी zombie startups एग्जिस्ट कर रही है और zombie startups यूनिकॉर्न भी है बहुत सारी India के अंदर।
अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है।
और सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या है? ये यूनिकॉर्न्स जब ज़ॉम्बी बनती है ना तो इनोवेशंस खत्म हो जाते हैं। बहुत बड़े बड़े प्लेयर्स हैं India के अंदर जो अपनी लीग के अंदर टॉप के ऊपर बैठे हैं, पर वो ज़ॉम्बी है। वो ज़ॉम्बी है तो वो कुछ इनोवेट नहीं कर रहे, कुछ नया नहीं कर रहे, तो उस इंडस्ट्री के अंदर कुछ नई चीज़ें नहीं आ रही। और ये जो सीन हो रहा है इसकी वजह से कहीं ना कहीं नेगेटिव इमेज बन रही है स्टार्टअप इकोसिस्टम की। अगर आपको अच्छा टैलेंट रिटेन करना है ना तो उसके लिए बहुत ज़्यादा चैलेंजेस आ रहे हैं। और सबसे बड़ी चीज़ भाई, इकोनॉमिक इंपैक्ट तो कहीं ना कहीं आ ही रहा है, क्योंकि अगर स्टार्टअप ग्रो करती, वो ज़्यादा पैसा कमाती, वो ज़्यादा पैसा कहीं ना कहीं देश के भले के लिए यूज़ होता, हमारे देश की जीडीपी बढ़ती, बहुत सारे बेनिफिट्स होते। अब अगर हम business कर रहे हैं या फिर business करना चाहते हैं, किस तरीके से हम ज़ॉम्बी स्टार्टअप ना बने इसका ध्यान दे सकते हैं। सबसे पहली चीज़, हमको अपना आइडिया वैलिडेट करना है। हम जो भी काम करना चाहते हैं हमको वो पहले छोटे लेवल के ऊपर टेस्ट करके देखना है, क्या उसकी नीड भी है या फिर नहीं है। या फिर मैं सोच रहा हूँ कि भाई मैं उड़ने वाले जूते बनाऊंगा, मैं आग लगा दूंगा और मैंने फंडिंग लेके बहुत स्केल करने का सोच लिया, मैंने अपना घर गिरवी पर रख दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। सबसे पहले मैं एक जूता बना के लोगों के पास जाऊंगा, पूछूंगा भाई तुम लेना चाहोगे, और मैं उनको बेचने की कोशिश करूंगा। या फिर मैं कहूंगा इससे पहले मैं प्री बुकिंग करने की कोशिश करूंगा जहाँ पे मैंने कुछ करना ही नहीं है। मेरे को लोगों से एक मान के चलते हैं मेरे को एक लाख रुपए का जूता बेचना है, मैंने लोगों से दस हज़ार रुपये पहले प्री बुकिंग ले ली है और मेरे को कोशिश करनी है कि मैं सौ बंदों से प्री बुकिंग ले पाऊँ और उसके बाद मैं अपने जूते बनाने के लिए जाऊँ। आज के टाइम पे बहुत सारे क्राउड सोर्सिंग प्लेटफॉर्म आ गए हैं जहाँ पर ये बहुत सारी कंपनीज कर रही है। तो मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट तरीका है अपना आइडिया वैलिडेट करने का कि आप अपने आइडिया को छोटे लेवल पे टेस्ट करके देखो। अब अगर आपको पता लगता है मेरा आइडिया अच्छा है, अब next step is business model के ऊपर काम करना। अभी उड़ने वाले जूते मैं एक लाख रुपए में बेच रहा हूं, हो सकता है मुझे एक लाख रुपए के नहीं पड़ते, मुझे पांच लाख के पड़ते हैं, पर मैंने सोचा था एक लाख का बेच के तो देखूं, लॉस में चलेगा कोई दिक्कत नहीं, फ्यूचर में देख लेंगे किस तरीके से पैसा कमाना है, लोगों को इसकी जरूरत है या फिर नहीं है, मैं सिर्फ ये टेस्ट करके देख रहा हूँ।
सेकंड फ़ेज़ के अंदर मैं अपना बिजनेस मॉडल बना रहा हूँ कि भाई अब ये प्रोडक्ट तो लोगों को पसंद आ रहा है, अब मैं पैसा कैसे कमाऊंगा। जैसे मैं अपनी बात करके चलूँ तो अभी हमने digital marketing का कोर्स पूरा पूरा शुरू किया, जहां पर मैंने स्टार्टिंग के पहले वीक के लिए 50% ऑफ दे दिया। सिर्फ दस हज़ार रुपये में पूरा कंप्लीट कोर्स दे रहा था, जहां पर आपको digital marketing की सारी चीज़ें मिल रही है और साथ में आपको लाइव वर्कशॉप भी मिल रही है। तो देखा जाए तो मेरे लिए ये लॉस था, पर मैंने कहा पहले टेस्ट तो करके देखे कितने लोग लेते हैं कितने लोग नहीं लेते। जब मेरे को ये एमवीपी प्रूफ हो गया तो मैंने स्केल करके पैसे बढ़ा दिए। अभी भी मैं कहूँगा कि अभी भी हम अपना बिजनेस मॉडल ढूंढ रहे हैं, क्योंकि एक साल का प्रोग्राम है, एक साल के बाद में हम एक्चुअल प्राइस को कैलकुलेट कर पाएंगे कि कितनी कॉस्ट आई, कितना क्या हुआ। अब आपका बिजनेस मॉडल अगर बना हुआ है और आपका आइडिया भी वैलिडेटेड है तो आपको innovation के ऊपर काम करना है। कॉन्स्टेंटली कुछ ना कुछ नया करने की कोशिश करनी है, स्टैग्नेंट नहीं बैठ जाना, ठीक है भाई बहुत पैसा आ रहा है, जिंदगी चल रही है और क्या चाहिए। भाई पैसा लालच का धन होता है, अमीर लोग खुश नहीं रहते हैं, हम तो गरीब रह के ही खुश हैं। ये वाला माइंडसेट बहुत खराब है। और जैसे आप स्केल कर रहे हो, जैसे जैसे आप ग्रो कर रहे हो, अपनी स्ट्रॉन्ग टीम बनाओ। और स्ट्रॉन्ग टीम का मतलब ये नहीं है कि हम सौ बंदों की टीम इकट्ठी कर रहे हैं, आप दस बंदों की टीम रखो पर वो बहुत ज़्यादा एफिशिएंट होने चाहिए। वो ऐसे लोग होने चाहिए जो आपके मुंह पे सच बोल सके। मैंने अभी रिसेंटली लीडरशिप वाली वीडियो बनाई थी, जहां पर मैंने धोनी से रिलेट करके लीडरशिप समझाने की कोशिश करी, जहां पर मैंने समझाया कि किस तरीके से आप एक अच्छे लीडर बन सकते हो। तो आप उसको देखना, आपको और बेटर समझ में आएगा कि इस तरीके से आप अपनी टीम को नर्चर कर सकते हो। एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप भी देना चाहूंगा कि आप अपने कस्टमर की एक्विजिशन और रिटेंशन के ऊपर फोकस करो। मतलब नए कस्टमर्स लाते रहने हैं और जो एग्जिस्टिंग कस्टमर है उनको रोक के रखना है, तृप्त नहीं होना है। वीकली, मंथली, क्वार्टरली या फिर हाफ ईयरली मीटिंग्स जरूर करो, जहां पर आप मॉनिटर करो अपनी सारी प्रोग्रेस को। ये चीज business business पे वेरी करते हैं, पर मेरा मानना है कि आपको एटलीस्ट तीन महीने के अंदर अपने पूरे business को दोबारा से स्टडी करना चाहिए। क्या हमारा आइडिया जैसे हमने सोचा था वैसे चल रहा है, क्या हमारा बिजनेस मॉडल चल रहा है, क्या हमारे कस्टमर्स खुश है, वगैरह वगैरह। जो भी आपके कंपनी के पैरामीटर्स है, आपको वो सारे पैरामीटर हर तीन महीने में चेक करने चाहिए, क्योंकि दुनिया बहुत तेजी से बढ़ रही है। आप आज सोच रहे हो कि मैं राजा हूं, तीन महीने के बाद पता लगे आप जीरो हो चुके हो। अगली एक इंपॉर्टेंट टिप देना चाहूंगा जिसको India में टैबू माना जाता है, वो है मेंटरशिप। अगर आपको लगता है कि आपको किसी मेंटर की जरूरत है, चाहे वो पेड हो, तो आप मेंटरशिप जरूर लो। जिन लोगों को जिस चीज़ के बारे में आपसे ज़्यादा समझ है ना, उनको पैसे दे के कोई चीज़ सीखने में कोई हर्ज नहीं होता है। मेंटरशिप के अंदर मैं कह रहा हूँ कोर्सेज भी, बहुत सारे ऑनलाइन कोर्सेज होते हैं। अपनी सेल्फ लर्निंग के ऊपर काम करो, अपनी टीम की लर्निंग के ऊपर काम करो, क्योंकि अगर आपकी टीम एजुकेटेड रहेगी, अपडेटेड रहेगी, वेल वर्स्ड रहेगी नई नई चेंजेस, टेक्नोलॉजी चैलेंजेस के हिसाब से, तो आपकी कंपनी के अंदर इनोवेशंस कॉन्स्टेंटली आती रहेगी। जितना एजाइल रह सकते हो उतना एजाइल रहने की कोशिश करो, मतलब खर्चे बहुत ज़्यादा नहीं पालने। यहाँ पे मेरे कहने का मतलब है आपको टीम ज़्यादा बढ़ाने के ऊपर कोशिश नहीं करना, आपको कोशिश करनी है नेटवर्किंग, आउटसोर्सिंग से किस तरीके से मैं अपने business को और ज़्यादा ग्रो कर सकता हूँ। मतलब अगर मेरी digital marketing एजेंसी है और मुझे कंटेंट राइटिंग भी करनी है, ये भी करनी है, वो भी करनी है, और मेरे पास में कंटेंट राइटिंग का काम कभी ज़्यादा आता है कभी कम आता है, तो इट्स बेटर कि मैं एक कंपनी के साथ में टाइप कर लूँ जो कि कंटेंट राइटिंग करती हो और उसको मैं कहूँ तू मेरा कंटेंट का काम तू संभाल दे। अब एक एडवाइस मैं इन्वेस्टर्स को भी देना चाहूँगा। बहुत सारे मुझे पता है वीसी लोग हमको देखते हैं, बहुत सारे एंजल इन्वेस्टर भी देखते हैं, तो एक बहुत बड़ी टिप देना चाहूँगा, ड्यू डिलीजेंस करके इन्वेस्ट किया करो। मैं देख रहा हूँ आज के टाइम पे लोग बंदों के ऊपर ट्रस्ट करके उसके अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं कि भाई मुझे इस बंदे में बिलीव है, इसमें जान है, इसमें ये, पर business आइडिया भी एक बार चेक कर लो कि स्केलेबिलिटी क्या है, क्या ग्रो हो सकता है, नहीं हो सकता। क्योंकि कहीं ना कहीं एक बार एक startup के अंदर फंडिंग घुसती है ना, तो फिर वो हाइपर ग्रोथ वाले स्पेस के अंदर जाता है और उसके बाद में कहीं ना कहीं बहुत हाई चांसेस है कि वो ज़ॉम्बी बन जाता है। इसके लिए गवर्नमेंट भी कुछ कर सकती है, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ नहीं देखते शायद हमको, पर गवर्नमेंट क्या कर सकती है, वो रेगुलेशंस ला सकती है इस चीज़ के ऊपर, नए नए रूल ला सकती है जिसकी वजह से zombie startups ना बने। जो कंप्लायंस होती है गवर्नमेंट उसको थोड़ा सा आसान कर सकती है। कई लोग बहुत सारे झोल के चक्कर में उस इंडस्ट्री में स्टेप ही नहीं करते। मैंने कई लोगों को देखा है innovation के चक्कर में कुछ करना चाहते हैं पर उनको लगता है यार इसमें ये रेड टेप है, इसमें ये है, रेड टेप मतलब उसमें बहुत ज़्यादा गवर्नमेंट के साथ में मिलजुल के काम करना पड़ेगा, तो वो लोग उसमें स्टेप इन ही नहीं करते हैं। और अगर आप एम्प्लॉई हो तो आपको किन चीज़ों के ऊपर ध्यान देना चाहिए किसी startup में जाने से पहले। सबसे पहली चीज़, अगर वो फंडेड है तो आपको चेक करना है कि पैसा कहाँ से आया हुआ है। अगर किसी बड़े वीसी से आया हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है, पर अगर किसी अननोन वीसी से आया हुआ है, कोई कह रहा है हमने business हाउस से किया है, फैमिली से किया है, ये किया है, वो किया है, तो हो सकता है कि वो शायद उस लेवल पे ना हो। अगली टिप है कि जो शाइनी startups है ना, नाम नहीं लूंगा, बहुत सारे ऐसे startups हैं जो कि दूर से अच्छे बहुत चमकते हुए दिखाई दे रहे हैं, हमारे यहाँ पे ये होता है, ये होता है, ये होता है, पर एक्चुअली वो ज़ॉम्बी बैठे हैं, तो उनको भी अवॉइड करो। ऑनलाइन चेक करो जिस रोल के लिए आप कंपनी के अंदर जा रहे हो वहाँ पर एनुअल कितनी ग्रोथ मिलती है उस कंपनी के अंदर। लिंक्डइन के अंदर जिस कंपनी में आप जा रहे हो उसमें जो पुराने एम्प्लॉयज़ हैं उनसे पूछो कि उनको कितने टाइम में इंसेंटिव मिलता है, कब इंसेंटिव मिलता है, लास्ट जब उन्होंने ज्वाइन किया था कितनी सैलरी थी, आज उनकी सैलरी कितनी है। तो इससे आपको पता लगेगा कंपनी के अंदर सैलरी ग्रोथ हो रही है या नहीं हो रही है। अगर नहीं हो रही है शायद वो ज़ॉम्बी हो सकता है। अगली एक इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है ट्रांसपेरेंसी जरूर चेक करो कंपनी की। अगर कोई कंपनी बहुत ज़्यादा गोपनीय रह रही है, आपको इंटरनल चीज़ें नहीं बता रही, फ्यूचर प्लान्स नहीं बता रही, बहुत सारे डेटाज नहीं बता रही, तो मतलब रिस्क हो सकता है। और एक लास्ट में अल्ट्रा प्रो मैक्स टिप देना चाहूँगा, आपको ये देखना है जो कंपनी के इन्वेस्टर, प्रमोटर, जो भी काम करने वाला, जो मेन करता धरता है, वो कहीं साइड business तो नहीं सोच रहा है। अगर उसका फुल फ्लेजेड एक ही business है और उसी के अंदर काम कर रहा है तो कोई टेंशन नहीं है, तो मतलब हाई चांसेस है कि वो इंटरेस्टेड रहेगा। पर अगर वो दो तीन नाव के अंदर बैठा हुआ है ना, तो वो हर जगह पे पूरा टाइम नहीं दे पाएगा। एग्जाम्पल लेके चलता हूँ मैं अपना, अगर मैं यूट्यूब चैनल की बात करके चलूँ तो YouTube channel is my side business, तो मैं यूट्यूब चैनल पे बहुत बार टाइम नहीं दे पाता, इसी चक्कर में हमारी टीम बिल्ड नहीं हो पाती, इसी चक्कर में शायद Intellectual indies के ऊपर रेगुलर कंटेंट नहीं आ पाता। तो आप एक बार को कह सकते हो कि हमारा Intellectual indies is a zombie. और अभी कुछ ही हफ्तों के अंदर एक बड़ा डिसीजन लेने वाला हूँ मैं, मैं शायद बेचने वाला हूँ अपनी एजेंसी को।
और अच्छा रेट मिल रहा है, तो मैं बेच के फुल फ्लेजेड फोकस करूंगा इन चीज़ों के ऊपर। फिर देखते हैं किस तरीके से हम ग्रो करते हैं। तो चलिए इसी के साथ आज की वीडियो खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मजा आया होगा। लाइक करो, शेयर करो, ज़्यादातर लोगों तक पहुंचाओ इसको, लिंक्डइन पे शेयर करो और थोड़ा सा ब्रीफ डालो कि क्यों ये वीडियो देखनी चाहिए। बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज़, गुड मॉर्निंग, आफ्टरनून, जब भी आप वीडियो देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।